नॉलेज पॉइंट में आपका स्वागत है। आज हम सीखेंगे कि एक्सेल में कैसे फॉर्म formula कैसे लिखा जाए। आज हम सीखेंगे कि एक्सेल में कैसे formula लिखते हैं और उसे एडिट कैसे करते हैं। formula लिखते समय हमेशा इक्वल टू प्लस और माइनस साइन से शुरुआत किया जाना चाहिए। इक्वल टू साइन ज़्यादा प्रेफर किया जाता है। सेल के अंदर प्रेजेंट formula को देखने के लिए एफ टू क्लिक कर सकते हैं आप। ब्रैकेट formula का ब्रैकेट लाने के लिए आप टैब प्रेस कीजिए। formula के अंदर टेक्स्ट डबल कोट के अंदर इनक्लोज करते हैं और नंबर बिना कोट्स के लिखते हैं। इस पिक्चर में ये सभी चीज़ें आपको जाननी चाहिए अगर आप एक्सेल लिख रहे हैं, एक्सेल में formula लिख रहे हैं तो। formula लिखते समय जैसे कि आप देख सकते हो इक्वल टू प्लस और माइनस साइन से शुरुआत की जाना चाहिए, पर ज़्यादातर इक्वल टू साइन प्रेफर किया जाता है। यदि आप कोई भी formula का लेटर लिखते हैं तो उससे रिलेटेड जो भी उस लेटर से रिलेटेड जो भी फॉर्मूले हैं अपने आप पॉपअप हो जाएंगे। इस लिस्ट को इंटेलिजेंस बॉक्स कहते हैं। अगर आप एल से रिलेटेड एल से is equal to L लिखते हो तो एल से रिलेटेड फॉर्मूले जितने भी formula रहेंगे वो पॉपअप हो जाएंगे इस इंटेलिजेंस बॉक्स में। और इस इंटेलिजेंस बॉक्स से आप अपना ज़रूरत के मुताबिक function चुन सकते हो। ये साइन डायलॉग बॉक्स को ओपन करता है, formula डायलॉग बॉक्स को ओपन करता है। और ये फंक्शन formula बार है, फंक्शन और formula बार कहते हैं इसको। काफ़ी तरीके हैं एक्सेल में लिखने के, उनमें से उनमें से एक ये है कि आप उस सेल को सिलेक्ट कीजिए जहां पर आप formula लिखना चाहते हो। जैसे कि आप जानते हैं formula is equal to sign से शुरू किया जाता है, सो इक्वल टू प्रेस कीजिए एंड और उसके बाद हम सम formula अप्लाई करने वाले हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं यस टाइप करने के बाद एस से रिलेटेड जितने भी फॉर्मूले हैं अपने आप पॉपअप हो जाते हैं।
और इसे इंटेलिजेंस इंटेलिजेंस लिस्ट कहते हैं। अगर आप आगे और लिखते हैं S U M, then list और छोटी होती चली जाती है। उसके बाद सम पूरा कीजिए, उसके बाद टैब प्रेस कीजिए ब्रैकेट को लाने के लिए। मैनुअली ब्रैकेट को डालने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद आप देख सकते हैं कि number one number two as a input value indicate किया गया है। सो here इधर आप डायरेक्टली नंबर भी डाल सकते हैं और रेंज भी सिलेक्ट कर सकते हैं। सो, मैं रेंज सिलेक्ट करूँगा B two to B eleven. दो तरीके से आप रेंज सिलेक्ट कर सकते हैं, माउस के द्वारा इस तरह से और और कीबोर्ड की सहायता से एरो की अप एरो की प्रेस कीजिए, उसके बाद कंट्रोल शिफ्ट, उसके बाद down arrow, control shift up arrow, उसके बाद डाउन एरो। ये आपका पहला formula है जो B two to B eleven के रेंज को जोड़ रहा है। दूसरा तरीका फंक्शन बॉक्स यूज़ करके हम formula लिख सकते हैं। सेल को सिलेक्ट कीजिए जहां पर आप formula लिखना चाहते हो, उसके बाद क्लिक कीजिए फंक्शन डायलॉग बॉक्स को। उसके बाद फंक्शन डायलॉग बॉक्स दिखेगा, उसमें से आप अपने सम formula को सिलेक्ट कीजिए। उसके बाद इसमें पैरामीटर डालिए और इनपुट डाल लिखिए। सो माउस के द्वारा आप पैरामीटर सिलेक्ट करें, उसके बाद ओके प्रेस कीजिए। तीसरा तरीका तीसरा तरीका बल्कि ये है कि इनपुट कैसे एंटर करें। Is equal to सम लिखिए, सम लिखने के बाद कंट्रोल ए प्रेस कीजिए। ये आपका फंक्शन आर्ग्यूमेंट और इनपुट बॉक्स पॉपअप करेगा। आर्ग्यूमेंट्स मतलब इनपुट इनपुट जो आपका रिजल्ट प्रोड्यूस करेगा। रेंज को सिलेक्ट कीजिए और is equal to okay press कीजिए। ज़्यादातर मैं प्रेफर करता हूँ कि डायरेक्ट वे में is equal to सम, उसके बाद रेंज सिलेक्ट कीजिए।
यहाँ पर यूनिट प्राइस टाइप करने के बजाय हम रैंडम बिटवीन formula अप्लाई करेंगे। सो इक्वल टू लिखिए random between formula, tab press कीजिए। यहाँ पे देख सकते हैं पैरामीटर बॉटम और टॉप है। सो, अब हम hundred as a bottom number type करेंगे एंड बिना कोट के रहना चाहिए क्योंकि formula नंबर बिना कोट के लिखा जाता है। बॉटम लिखने के बाद ईयर दर्शाएगा कि कॉमा डालना चाहिए, इसलिए हम कॉमा लिखेंगे। उसके बाद हम टॉप का नंबर लिखेंगे, तो पाँच सौ हम लिखेंगे, पाँच सौ। सो सौ से पाँच सौ के बीच का नंबर जनरेट करेगा ये formula. उसके बाद प्रेस एंटर कीजिए, उसके बाद कॉपी पेस्ट कीजिए। आप देख सकते हैं कि रैंडम नंबर जनरेट हो चुका है इस formula के द्वारा। और ये रैंडम फंक्शन वोलेटाइल फंक्शन है। जैसे कि आप देख सकते हैं कॉलम पे क्लिक करने पर ये बार बार रिकैलकुलेट हो रहा है और उसकी वैल्यू चेंज हो रही है। ये हम नहीं चाहते, इसके लिए हम सभी इन आउटपुट वैल्यूज़ को वैल्यूड में वैल्यूज़ में कन्वर्ट करेंगे बाय पेस्ट स्पेशल का यूज़ करते हुए। ओके, सिलेक्ट ये सब सभी सेल को सिलेक्ट कीजिए, कॉपी कीजिए, पेस्ट स्पेशल में जाइए, वैल्यू सिलेक्ट कीजिए। जैसे कि आप देख सकते हैं सभी फॉर्मूलेस अपने वैल्यूज़ में कन्वर्ट हो चुके हैं, उनके पीछे का formula अब नहीं रह गया है। ओके, एफ टू करके आपको उनके पीछे का formula नहीं दिखेगा। आप देख सकते हैं कि जो लीव formula रहता है एफ टू प्रेस करने पर उसको, उसके पीछे का formula शो होता है। यहाँ पर हम टोटल अमाउंट का formula लगाएंगे जो कि मल्टीप्लिकेशन होगा, सिंपल मल्टीप्लिकेशन। उसके बाद हम सम का formula लगाएंगे। प्रेस टैब, रीजन को सिलेक्ट कीजिए, सेल रेंज सेल रेंज को सिलेक्ट कीजिए, उसके बाद एंटर कीजिए। उसके बाद मैं आपको बताना रहा हूँ कि formula को एडिट कैसे करें। कभी कभार हम एरर और मिस्टेक से गलत रेंज उसमें टाइप कर देते हैं, Excel पैरामीटर में गलत रेंज और सेल टाइप कर देते हैं।
एक तरीका ये है कि आप फिर से formula लिखें। ओके, दूसरा तरीका ये है कि कि हमारा जो रेंज है, सिलेक्टेड रेंज है, ये काफ़ी और बड़ा है, बी टू बी इलेवन से और ज़्यादा बड़ा है। मान लीजिए कि ये काफ़ी बड़ा है, बी टू बी इलेवन से और फैला हुआ है और ये डी इलेवन तक फैला हुआ है, ऐसा आप मान लीजिए। सो बी की जगह आप डायरेक्ट कर्सर लाकर डी लिख सकते हैं। जैसे कि आप देखते हैं देख सकते हैं कि रेंज चेंज हो गया है। दूसरा तरीका यह है कि माउस के द्वारा ड्रैग करके एफ टू प्रेस कीजिए, कॉर्नर पे जाइए, जब ये साइन दिखने लगेगा तो माउस का राइट क्लिक करके ड्रैग कीजिए राइट साइड में। आप देख सकते हैं कि रेंज चेंज हो चुका है। इस तरह से formula edition किया जाता है Excel में। आपकी जानकारी बता दे कि जानकारी के लिए बता दे कि Excel में इनबिल्ट फीचर है जो कि हर किसी फंक्शन और Excel से रिलेटेड चीज़ों के बारे में जानकारी देता है। अगर आपको सम के बारे में जानना है, सम को टाइप करें और वो लिंक को क्लिक कीजिए। अगर आप वीलुकअप के बारे में वीलुकअप लिखिए, उसके बाद ये लिंक को क्लिक कीजिए, वीलुकअप से रिलेटेड सभी जानकारी आपके सामने हाजिर हो जाएगी। ये हेल्प Excel हेल्प का पेज है, इसमें वीलुकअप से रिलेटेड सभी जानकारी आ जाएगी। इस तरह से आप अपने एंड से ही बहुत सारी चीज़ें Excel के बारे में जान और समझ सकते हैं। अब हम Excel का ट्रिक और शॉर्टकट जानेंगे। Control R control D. Control R Excel cell का राइट कंटेंट कॉपी करने के लिए होता है, कंट्रोल डी Excel cell का ऊपर का कंटेंट कॉपी करने के लिए होता है।
अगर आपको इस एक को बी इलेवन सेल में कॉपी करना है तो केवल उस सेल में रख के कंट्रोल are press कीजिए। अगर आपको यहाँ से यहाँ तक कॉपी पेस्ट करना है, एच जी जी इलेवन तक कॉपी पेस्ट करना है तो सिलेक्ट करके कंट्रोल are press कीजिए। सपोज इस formula को आप नीचे कॉपी करना चाहते हो तो जस्ट कंट्रोल डी प्रेस कीजिए। और अगर आप ये formula को यहाँ तक कॉपी करना चाहते हो तो यहाँ से यहाँ तक सेट कीजिए, उसके बाद कंट्रोल डी प्रेस कीजिए। याद रखिए कि जो सेल कॉपी करना हो वो सिलेक्शन में आपका एक्टिव सिलेक्शन आना चाहिए, वहाँ से ही सिलेक्ट करना चाहिए आपको। वीडियो देखने के लिए शुक्रिया, thank you.